हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G.k with Akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम 9 january का current affair पढ़ने वाले हैं। सुबह से शाम तक की जो भी 8 तारीख की खबरें थी वो हम आज बहुत सरल तरीके से पढ़ेंगे। कुछ खबरें आज की बहुत इंपॉर्टेंट हैं जो एग्ज़ाम में आ सकती हैं, क्योंकि व्यापम और mp पीएससी का जो एग्ज़ाम का दौर है वो स्टार्ट हो गया है और जिनमें सबसे ज़्यादा रोल प्ले करता है आपका current affair. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले हम आज के, अ, जो, अ, क्वेश्चन मैंने दिए थे वो देख लेते हैं कि कौन सा क्वेश्चन मैंने आपको दिया था जिसको आपको उनका आंसर्स कमेंट बॉक्स में करना था। पहला क्वेश्चन था कि किस नदी पर छिंदवाड़ा में गोटमार मेला लगता है और प्रदेश का प्रथम अभ्रक आधारित सौर संयंत्र कौन कहाँ पर लगा है। तो पहले देखते हैं किस किस ने आंसर दिया है। सबसे पहला करम दुबे ने दिया है गोटमार मेला पांडुरन जो छिंदवाड़ा की तहसील में है वहाँ लगता है। अ, एक बोल रहे हैं जाम नदी पे लगता है। राजगढ़ में सानू ओझा बता रहे हैं राजगढ़ में अभ्रक आधारित सौर संयंत्र है। अ, नीलू सिंह ने बताया है कि छिंदवाड़ा से 65 किलोमीटर दूर पांडुरन में मुख्यालय में गोटमार मेला नाम से, अ, एक अनूठा मेला हर साल लगता है। अ, भद्रपाद अमावस्या के भाद्रपद जो अमावस्या होती है उसके दिन ये मनाया जाता है और जाम नदी के तट पर होता है। तो ये ध्यान रखिएगा जाम नदी के तट पर लगता है गोटमार का मेला। अ, नीरज चौहान भी यही बोल रहे हैं जाम नदी के तट पर। हाँ नीरज, मैं राष्ट्रीय राजमार्ग पर वीडियो कल या परसों में पक्के से बनाती हूँ। अनिल कुमार ने सही आंसर दिया है। शिखा ने बहुत अच्छा, अ, दिया है। शिखा आपका नोट्स पहुंचा दिया, मैंने आपको ट्रैकिंग नंबर दिया है। अ, जहाँ तक है, अ, कल या मंडे में आपके पास नोट्स पहुंच जाएगा। मैंने आपको नंबर दिया है, आप उससे ट्रैक कर सकती हैं। सोहेल अख्तर, अ, सोहेल अख्तर ने भी दोनों आंसर सही दिए हैं। संजय वर्मा ने सही आंसर दिया है। लुबना ने सही आंसर दिया है। मंगल सिंह, धर्मेंद्र जाटव, दिव्या पाटीदार, अचला राजपूत, प्रियंका दांगी, प्रिंसुल पटेरिया, इसमें बहुत सारे लोग जो है पहली बार ही कमेंट कर रहे हैं। अ, प्रिंसुल पटेरिया, आर्या, आर्या ने बहुत अच्छा दिया है आंसर। ओम प्रकाश, आमिर खान, सुरेश गोडे, कृष्णकांत शर्मा, शिवांगी गुप्ता, नील जामोद। नील ने सबसे पहले ही दे दिया थे आंसर। तो ये कल के क्वेश्चन के आंसर थे कि राजगढ़ में प्रथम अभ्रक आधारित सौर संयंत्र है और छिंदवाड़ा में गोटमार मेला पांडुरन, अ, में लगता है और ये जाम नदी के तट पर लगता है। अब हम आज के क्वेश्चन देखते हैं। आज के क्वेश्चन क्या हैं। आज का पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस प्रदेश में बेटियों की सुरक्षा की जिम्मेदारी स्व सहायता समूह को दी जाएगी? तो किस प्रदेश में दी जाएगी? मध्य प्रदेश में। आज शिवराज सिंह ने अपनी घोषणा में कहा है कि महिलाएँ जो हैं, बालिकाएँ जो हैं, आ, अब बहुत असुरक्षित हैं और जो दूसरे, अ, प्रदेश में जाके, दूसरे ज़िलों में जाके, अपने जगह से दूसरे ज़िलों में जाकर, अ, जॉब करती हैं, उनके लिए एक, अ, सुरक्षा कवच टाइप दिया जाएगा। म-, जो स्व सहायता समूह है वो उनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी दे लेंगी और जो भी महिलाएँ, अ, अपने राज्य से या अपने ज़िले से बाहर जाएंगी उनको रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा।
इस साल मध्य प्रदेश सरकार महिला स्व सहायता समूह को कितनी राशि देगी? चौदह सौ करोड़ रुपए की राशि देगी मध्य प्रदेश सरकार महिला स्व सहायता समूह को, और डायरेक्ट व्यक्तिगत रूप से 200 करोड़ रुपए की राशि इनको दी जाएगी, ये बैंक लिंकेज के जरिए दी जाएगी। नेक्स्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अगला वाला, हाल ही में स्व सहायता महिलाओं के लिए मध्य प्रदेश सरकार द्वारा कौन से पोर्टल का उद्घाटन किया? तो आजीविका मार्ट का उद्घाटन किया। किसका किया? आजीविका मार्ट का उद्घाटन किया। ये उद्घाटन 8 जनवरी 2021 को किया गया। इसके जरिए महिला स्व सहायता समूह के प्रोडक्ट को पूरे देश और विदेश में बिक्री किया जाएगा। क्या होगा? इसके जरिए महिला स्व सहायता समूह के प्रोडक्ट को पूरे देश और विदेश में बिक्री किया जाएगा। क्या नाम है इनका? इसका नाम है आजीविका मार्ट, मतलब लाइवलीहुड मार्ट। ये आजीविका मार्ट जो है मध्य प्रदेश सरकार द्वारा इसका उद्घाटन किया गया। महिला स्व सहायता समूह के प्रोडक्ट को पूरे देश और विदेश में बिक्रय इसके द्वारा किया जाएगा। मध्य प्रदेश के किस चावल को जीआई टैग प्रदान किया जाएगा? इस, इसके इसको जब अगस्त में मुख्यमंत्री जी ने इसके बारे में बोला था कि हमारा जो मध्य प्रदेश का जो चावल होता है उसको टैग दिया जाए, जीआई टैग दिया जाए, ताकि बासमती चावल जो है अमेरिका और कनाडा भेजा जाए। लेकिन पंजाब ने इसके विरुद्ध याचिका लगा दी थी कि नहीं, हमारा ये, हम, हमको ये टैग मिलना चाहिए, लेकिन याचिका जो है उन्होंने खारिज कर दी गई है, जिससे मध्य प्रदेश के इसके रास्ते साफ हो गए हैं कि मध्य प्रदेश को जीआई टैग मिल सकता है बासमती चावल का। और जब मध्य प्रदेश को इसका जीआई टैग मिलेगा तो ये हमारा मध्य प्रदेश का ये जो बासमती चावल है वो अमेरिका और कनाडा को निर्यात किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कैनो स्लालम चैंपियनशिप में मध्य प्रदेश को कितने पुरस्कार मिले? तो मध्य प्रदेश को पाँच पदक मिले राष्ट्रीय कैनो स्लालम चैंपियनशिप में। पाँच पदक में खरगोन के महे, ये जो प्रतियोगिता हुई थी खरगोन के महेश्वर में सात जनवरी से आठ सात जनवरी तक हुई थी और ये आठवीं नंबर की राष्ट्रीय कैनो स्लालम चैंपियनशिप है। तो स्लालम चैंपियनशिप है, इसमें Madhya Pradesh water sports kayaking canoeing academy के खिलाड़ियों ने तीन गोल्ड और दो रजत पदक जीते। फ्रेंड्स, अगर आप पूरा साल भर का करंट लेना चाहते हैं तो हमारे मध्य प्रदेश की वार्षिकी और भारत की विश्व की वार्षिकी तैयार हो चुकी है यादें, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से आप इसे ले सकते हैं, परचेस कर सकते हैं। साथ में आप मुझे भी व्हाट्सअप करके मुझसे भी आप ले सकते हैं। ये जो प्रतियोगिता हुई है महेश्वर में, इसमें राजा केवट ने गोल्ड मेडल जीता, धीरज कीर ने भी गोल्ड मेडल जीता, जानवी श्रीवास्तव ने गोल्ड मेडल जीता। तो ये तीनों ने गोल्ड मेडल जीते हैं। इसके अलावा जानवी श्रीवास्तव ने अलग-अलग दूरी में अलग-अलग समय में करके ये प्रतियोगिता में एक बार में गोल्ड मेडल जीता है और एक बार में सिल्वर मेडल जीता है। इसके बाद अमित विश्वकर्मा ने एक सिल्वर मेडल जीता। आपको ये नाम मैंने इसलिए रखे हैं कि आप ये भी याद रखें कि पहले गोल्ड किसने जीता, तो राजा धीरज और जानवी ने गोल्ड जीता, जानवी और अमित ने सिल्वर जीता और ये भी याद रखें कि किस प्रतियोगिता से बिलोंग करते हैं, इसलिए भी मैंने ये नाम, क्योंकि आजकल व्यापम के एग्ज़ाम में अलग से आ जाता है। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय कार्गो की शुरुआत कहाँ हुई है? तो इंदौर में हुई है। वह राज्य कौन सा है जहाँ किसी शासकीय विभाग द्वारा ऑन डिमांड रेडियो ऐप तैयार किया गया ताकि योजना का प्रचार प्रसार हो सके? इसका मतलब यह है कि आ, कोई भी शासकीय विभाग द्वारा कोई भी तैयार योजना आए, उसका प्रचार प्रसार कैसे हो, उसके लिए एक रोड मैप तैयार किया जाएगा। एक ऑनलाइन एप्लीकेशन के थ्रू एक रोड मैप तैयार किया जाएगा। तो वो कौन सा राज्य है? वो है मध्य प्रदेश। सलाम दिल से कार्यक्रम का आयोजन कहाँ किया गया? तो सलाम दिल से का कार्यक्रम का आयोजन भोपाल में किया गया। ये कोरोना वॉरियर्स के लिए ये कार्यक्रम का आयोजन किया गया और ये जो कार्यक्रम है पॉजिटिव इंडिया समूह द्वारा किया गया था। नेक्स्ट है पिपलियाना जो फ्लाईओवर है उसका नाम किस व्यक्ति के नाम पर होगा? तो पिपलियाना जो फ्लाईओवर है उसका नाम होगा अटल जी के नाम पर। किसके नाम पर होगा पिपलियाना फ्लाईओवर जो इंदौर में बन रहा है उसका नाम अटल जी के नाम पर होगा। आजकल बहुत चर्चा में है ये। और ये जो पिपलियाना फ्लाईओवर है इसके नीचे चार स्पोर्ट्स कोर्ट्स बनेंगे। तो आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि वो किसकी तर्ज पर बनेंगे। तो ये बनेंगे दक्षिण ओसी दक्षिण कोरिया की, मतलब इडा सियोल की तर्ज पर ये बनेगा। दक्षिण कोरिया का जो सियोल है उसकी तर्ज पर पिपलियाना फ्लाईओवर के जो नीचे के चार स्पोर्ट्स कोर्ट्स हैं वो बनेंगे। सो फ्रेंड्स ये थे हमारे आज के क्वेश्चन। अब आ, कल के लिए कल का कौन कौन सा क्वेश्चन है जिसका आपको आंसर देना है? पहला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में सबसे कम लिंगानुपात वाला संभाग कौन सा है? मध्य प्रदेश में सबसे कम लिंगानुपात वाला संभाग कौन सा है? मध्य प्रदेश की प्रथम झींगा हैचरी कहाँ स्थित है? दोनों का आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि सबसे कम लिंगानुपात वाला संभाग कौन सा है और मध्य प्रदेश की प्रथम झींगा हैचरी कहाँ पे स्थित है। सो फ्रेंड ये दोनों आंसर आपको मुझे कमेंट बॉक्स में देना है। इसके अलावा फ्रेंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ने के लिए आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप्स की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है। ये मेरी भारत और विश्व की यादें हैं और ये मध्य प्रदेश की यादें हैं। आप दोनों में से कोई भी ले, जो भी आप दोनों ही आपके आप कोई भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो आपको ये दोनों ही पढ़ना बहुत ज़रूरी है, चाहे वह इंडिया वर्ल्ड का हो चाहे Mp का हो। उसके अलावा आप हमारे अगर mp पीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ये प्री के नोट्स ले सकते हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेंगे। Okay friends, thank you.